श्री शिवाय नमस्तुभ्यं श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। यदि आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं, धन की हानि हो रही है, तो आप नवरात्रि के दूसरे दिन अशोक के पत्तों का एक छोटा सा उपाय करना बिल्कुल न भूलें। इस उपाय को करने से माँ भगवती की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। जो भी भक्त सच्चे मन से माता का स्मरण करके उनकी पूजा आराधना और नवरात्रि में छोटे-छोटे उपाय करता है, उसकी मनवांछित इच्छाएं पूरी होती है। जो भी परेशानियां उसकी जिंदगी में आ रही होती हैं वे निश्चित रूप से दूर हो जाती हैं। आपको नवरात्रि के दूसरे दिन, वैसे तो आप चाहें किसी भी नवरात्रि में इस उपाय को कर सकते हैं, परंतु आप नवरात्रि के दूसरे दिन इस उपाय को कर लेते हैं तो आने वाले अगले नौ दिन तक आपको इस उपाय का लाभ मिलेगा और माता रानी की असीम कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। आपको इस उपाय को करने के लिए अशोक के पेड़ की जड़ में एक लोटा जल अर्पित करना है। उसके बाद उस पेड़ की थोड़ी सी जड़ लेकर आनी है। उस जड़ को किसी भी लाल वस्त्र में बांधकर आप चाहें तो उसका तावीज बना सकते हैं, उसे अपने हाथ में बांधें या फिर अपने गले में बांधें। अगर आप अपने हाथ और गले में नहीं बांध सकते तो आप उस ताबीज को अपने घर के मुख्य द्वार पर लगा दें। इससे आपके घर में हो रही धन की हानि रुकेगी। आप आर्थिक तंगी से परेशान हैं तो वह हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। माँ भगवती की कृपा आपके ऊपर निश्चित रूप से बनकर रहेगी। साथ ही आप अपने घर के मुख्य द्वार पर अशोक के सात पत्तों की बदनवार भी लगा सकते हैं। इससे माता रानी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। आपके घर से नकारात्मक शक्ति दूर होगी और घर में सकारात्मक शक्ति का वास होगा। अशोक के पत्तों की बदनवार घर में लटकाना बहुत ही शुभ होता है। अशोक के पेड़ में देवी देवताओं का वास होता है। अगर किसी के दाम्पत्य जीवन में तरह-तरह की समस्याएं आ रही हैं या फिर आए दिन लड़ाई झगड़े होते रहते हैं तो वे अशोक के सात पत्ते भगवान शिव पर समर्पित कर देते हैं अपना नाम और गोत्र बोलकर, तो उनके दाम्पत्य जीवन का तनाव दूर हो जाता है और दाम्पत्य जीवन में खुशियां आना प्रारंभ हो जाती हैं। उम्मीद करती हूँ ये उपाय आप लोगों को बहुत ही अच्छे से समझ आ गया होगा। उपाय अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।